दोस्तों, अगर आप भी ट्रैकिंग या कैंपेनिंग वगैरह करते हैं या अगर आप ट्रैवल वगैरह बहुत ज़्यादा करते हैं और आप एक अच्छा रक्सैक सर्च कर रहे हैं तो आपको वीडियो पूरा हेल्प करने वाला है। आज के वीडियो में दिखाऊँगा ट्रंकिट एंड से आने वाला ये रक्सैक जिसको मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। अब ये रक्सैक मेरे पास आ चुका है। आज के वीडियो देखिए कैसा ये रक्सैक है और किस तरीके की इसकी क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। जल्दी से इसको पॉली बैग से निकाल लेते हैं। इस तरीके की पैकिंग में मुझे फ्लिपकार्ट से डिलीवर हुआ था। बैग से बाहर निकालते हैं, फिर आपको दिखाता हूँ कैसा है ये रक्सैक। तो कुछ इस तरीके के लुक में आता है ये वाला बैग जो आप अभी देख पा रहे हैं। इसको मैंने प्रॉपर रखा नहीं तो हो सकता है आपको नॉर्मल ये बैकपैक लग रहा हो। जब बट इसको प्रॉपर सेटअप करूंगा तो आपको देखने में पता चलेगा कैसा है ये रक्सैक। उससे पहले आपको इसकी कैपेसिटी वगैरह बता दूं तो इसकी कैपेसिटी है पचपन लीटर की, जो कि एनफ होती है। अगर आप इससे कम कैपेसिटी के लेंगे तो आपको रक्सैक जैसा जरा भी फील नहीं आएगा, और अगर आप इससे ज़्यादा कैपेसिटी के लेंगे पैंसठ लीटर वगैरह वाले तो वो आपको बेनिफिट नहीं करेंगे। उसका रीज़न ये है, ए अगर आप उसको खोल के उसके अंदर सामान रखेंगे तो लेंथ में बहुत लंबे हो जाते हैं, और अगर आपकी हाइट ज़्यादा नहीं है तो उस केस में वो आपके बैक में बार बार टकराएंगे। तो ज़्यादा लंबी हाइट लेने का भी फायदा नहीं, क्योंकि उसको फिल करना आसान नहीं होता, क्योंकि पचपन लीटर दिखने में आपको हो सकता है कम लग रहा हो या सुनने में कम लग रहा हो, बट जब आप इसमें सामान फिल करते हैं और ये जब अपनी लेंथ लेगा और जब इसको मैं आपको बैक में कैरी करके भी दिखाऊंगा तो आपको समझ आ जाएगा कि किस तरीके का पचपन लीटर का कैपेसिटी का बैग होता है ये रक्सैक वाला। तो पचपन लीटर की कैपेसिटी में आता है। इसमें आपको छह महीने की वारंटी मिल जाती है कंपनी के एंड से, जो आप यहाँ पे ट्रंकिट ब्रांड का देख भी सकते हैं। इसमें आपको रेन कवर भी मिल जाता है, बट ये वाटरप्रूफ होता नहीं है। रेन कवर से आप इसको कवर तो कर सकते हैं, मगर आप ये एक्सपेक्ट करें कि अगर आपने इसके ऊपर रेन कवर लगा दिया जो कंपनी इसका प्रोवाइड कराती है तो पानी इसमें जरा भी नहीं जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर नॉर्मल हल्की फुल्की बारिश हो रही है और आप ट्रैकिंग वगैरह कर रहे हो उस केस में तो बचा लेगा, बट अगर हैवी रेनफॉल हो रहा है और आपने इसका कवर भी लगा रखा है जो उसके साथ मिलता है तो आपको ये बचा नहीं पाएगा, आपके बैग को उसके अंदर पानी चला जाएगा। इसमें आपको शू का कंपार्टमेंट भी मिल जाता है जहाँ पे अपने शू वगैरह रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई शू वगैरह कैरी करें स्पोर्ट शू, तो वो भी आप यहाँ पे रख सकते हैं। बैक साइड में आपको दिखाना स्टार्ट करूँ तो अगर बैक साइड से देखें तो आपको यहाँ पे पैडेड स्ट्रैप मिल जाते हैं। तो उससे होता क्या है, जब भी आप इस पर सामान फिल कर देंगे पचपन लीटर के बैग में प्रॉपर पूरा फिल हो जाएगा, तो आपके शोल्डर्स में प्रॉपर वेट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। जब भी आप रक्सैक या कोई भी बैग ले तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि उसके जो स्ट्रैप हो, ये जो आप स्ट्रैप देख पा रहे हैं ये पैडेड हो, मतलब आप देख पा रहे हैं तो फॉर्म वाले हो। सेकंड, इनकी चौड़ाई ज़्यादा हो। अगर इन स्ट्रैप की जो चौड़ाई है वो कम होगी तो आपके शोल्डर पे उसका जो वेट है वो बहुत ज़्यादा आपको लगेगा। तो हमेशा जब भी आप कोई भी रक्सैक लें या नॉर्मल बैकपैक भी लें, हमेशा उसका जो स्ट्रैप हो वो चौड़ा होना चाहिए। तो आप देखेंगे यहाँ पे अच्छा खासा चौड़ाई मिल जाती है और वो पैडेड भी है। नीचे की साइड से देखें तो आपको यहाँ पे बेल्ट मिल जाती है जिसका आप यूज कर सकते हैं जब भी आपको वेट, अगर आपने इसको फिल कर रखा है और वेट का बॉडी पे पूरा डिस्ट्रीब्यूशन आए वेट का, तो उस केस में आप इस बेल्ट का यूज कर सकते हैं। मैं जब इसको फिल करूंगा और टांग के दिखाऊंगा तो आपको सारा समझ आ जाएगा। और सबसे अच्छी बात लगी इसमें आपको हुक सिस्टम मिल जाता है। अब इसका बेनिफिट होता क्या है, मान लीजिए आप सोलो ट्रैवलर हैं और कहीं आप ट्रैकिंग वगैरह कर रहे हैं और आपको कहीं अपने बैग को टांग के वॉशरूम या कहीं भी जाना है, तो उस केस में आप इसको कहीं भी हैंग कर सकते हैं, वॉशरूम वगैरह में कहीं भी अगर आप हैंग करना चाहें तो कर सकते हैं। तो उसका बेनिफिट होता है कि आपको किसी के लिए देना नहीं पड़ेगा कि मेरा बैग आप कैरी कर लीजिए, आप कहीं भी इसको हुक वगैरह में कैरी कर सकते हो। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें जब भी आप इस तरीके का कोई रक्सैक या बैकपैक ले रहे हो, आपको ऐसा होल्ड करने के लिए आपको इस तरीके का बेल्ट टाइप मिल जाए। तो बैक साइड से देखेंगे, यहाँ पे कंपनी ने प्रोवाइड कर रखा मगर मैं अगेन बता दूँ कि जो इससे अच्छी क्वालिटी के आते हैं उसमें स्वेटिंग वाली प्रॉब्लम नहीं आती है बट जिस तरीके का इसकी क्वालिटी है, मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि अगर आप इसमें सारा सामान फिल कर देंगे इसकी पचपन लीटर की कैपेसिटी को तो स्वेटिंग कम आएगी। मगर जीरो परसेंट स्वेटिंग आए मतलब पसीना आए बैक में, वो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। जितने भी आपके रक्सैक आते हैं, अगर आप उसको पूरा फिल कर दें तो बैक साइड में आपके स्वेटिंग आना स्टार्ट हो जाएगी, अगर आपने उसको दो तीन घंटे तक लगातार कैरी करके ट्रैकिंग वगैरह कर रहे हैं। फ्रंट से अगर आपको दिखाऊं तो जैसे आपको मैंने बताया, यहाँ से भी इसको बेल्ट को ओपन कर देते हैं। तो आपने हो सकता है इस तरीके का डिज़ाइन फ्लिपकार्ट या अमेजोन या कहीं ना कहीं देखा होगा, इस तरीके का लुक वाला take a walk to the wild side करके इस तरीके के डिज़ाइन वाले आपने बहुत सारे रक्सैक देखे होंगे जो आपको मिल रहे होंगे। और ओपनिंग करके दिखाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको दो चेन के सेक्शंस मिल जाते हैं, अगर आप इस तरीके से ओपन करेंगे। तो फर्स्ट सेक्शन में आप यहाँ पे अपना सामान वगैरह रख सकते हैं, अगर कुछ भी रखना चाहते हैं। नॉर्मल जो आपको बार बार निकालना पड़ता है अपने ट्रैवलिंग के टाइम पे, आप यहाँ पे अपनी किट वगैरह रख सकते हैं। और जो अपने क्लोथ्स वगैरह हैं, अगर या कैंपेनिंग टेंट वगैरह आप कैरी कर रहे हैं, तो वो ईजिली इसमें इतना स्पेस है कि वो आसानी से इसके अंदर फिट हो जाएगा। दिखने में आपको अभी भी चाहे हो सकता है कम लग रहा हो, बट इतना स्पेस इसमें एनफ है कि आपका ट्रैवलिंग टेंट वगैरह है या कोई भी अपने बैकपैक बना रखा है, आपने जैकेट्स वगैरह रख रखी है, स्वेटर या अपने जीन्स या वगैरह के पेयर रखे, तो आसानी से इसमें जगह इतनी है कि आसानी से फिल हो जाएगा। अगर आपको यहाँ वाला सेक्शन भी दिखाऊं ओपन करके, तो आप देखेंगे यहाँ पे आप शूज़ वगैरह जैसे मैंने आपको बताया वो आसानी से यहाँ पे रख सकते हैं। तो उसका बेनिफिट ये हो जाता है कि मान लीजिए आप ट्रैकिंग या कैंपेनिंग या हाइकिंग वगैरह कुछ भी कर रहे हैं और आपको अपने शूज़ वगैरह चेंज कर रहे हैं, या अगर आप अपने स्लीपर्स वगैरह पहनना चाहते हैं और शूज़ को बैग में रखना चाहते हैं, तो आपको अगेन अपना बैग को उतार के यहाँ पे सारा सामान निकालने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे ही पॉलीथीन या जो भी आपके बैग वगैरह है कैरी करके उसको फिट करने के लिए, तो आप शूज़ को यहाँ पे करके चेन से लॉक कर सकते हैं। तो आपके शूज़ कभी भी निकालना या स्लीपर निकालना या अंदर रखना बहुत ईजी हो जाता है। बट इसमें मुझे जो थोड़ी अजीब सी बात लगी, अगर उससे पहले आपको यहाँ पे पहले ये दिखा दूँ तो आपको वाटर होल्डर वाले भी मिल जाते हैं, आप पानी की बॉटल्स वगैरह रख सकते हैं। दोनों साइड आपको एक एक मिल जाते हैं, जिसमें आसानी से आप एक या डेढ़ लीटर वाली वाटर बॉटल आसानी से रख सकते हैं, वो हिलेगी नहीं। तो जब भी आप ये भी लें इस तरीके के रक्सैक या बैकपैक, तो उसका ध्यान रखें कि इस तरीके की बेल्ट होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर ऐसी बेल्ट नहीं होगी तो होगा क्या, इसको मैं जल्दी से हल्का सा ढीला करके दिखाता हूँ। तो मान लीजिए आपने कोई भी रक्सैक खरीदा या बैकपैक खरीदा और उसमें इस तरीके से बेल्ट ना हो, तो आप जब भी यहाँ पे पानी की बॉटल रखेंगे तो वो जब आप इसको ट्रैक कर रहे हैं या वॉक कर रहे हैं तो पानी की बॉटल इसमें शेक करेगी और हिलेगी, तो उससे इसका वेट जो है आपको और ज़्यादा हैवी लगेगा। तो जब भी आप कोई रक्सैक या बैकपैक ले तो हमेशा ध्यान रखें जब ये वाटर बॉटल वाले कंपार्टमेंट्स हो उनमें बेल्ट लगी हो तो उससे होगा क्या, आप वाटर बॉटल को डाल के इसको जब टाइट कर देंगे तो वाटर बॉटल बैग के साथ फिट हो जाएगी और वो मूव नहीं करेगी, तो उससे आपका जो वेट का डिस्ट्रीब्यूशन है बैग में वो पूरा बैलेंस्ड रहेगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना जरूरी है, जो आप इस ट्रंकेट वाले रक्सैक में भी देख पा रहे हैं कि प्रॉपर कंपनी ने दोनों साइड बेल्ट आपको प्रोवाइड करा रखी है। तो इस बेल्ट को कभी भी ऐसे ना सोचे कि कंपनी ने डिज़ाइन के लिए बेल्ट्स दी होती है, हर एक का बहुत मोटिव होता है। जैसे आप ये भी अभी जो बेल्ट देख रहे हैं इनका भी यही बेनिफिट होता है कि जब अगर आपने बैग में सामान पूरा फिल नहीं कर रखा है और आपको उसको कैरी करना है तो आप इसकी बेल्ट के इसको टाइट कर दीजिए, ताकि जैसे आपको मैंने बताया कि बैग में जो वेट का डिस्ट्रीब्यूशन है वो प्रॉपर बना रहे। अब आपको इसका एक बार वो भी दिखा देता हूँ। और एक दो जो कमियाँ मुझे लगी वो भी आपको बता देता हूँ। तो ये जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में आपको इसके साथ रेन कवर मिल जाता है। तो आप इसके रेन कवर को इसके ऊपर चढ़ा सकते हैं अगर बारिश वगैरह हो रही है। बट ये ना एक्सपेक्ट करें कि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि हैवी रेनफॉल में ये आपके पानी घुसने से बचा पाएगा बैग के अंदर। तो ये आपको मिल जाता है इसके साथ। अब इसमें एक दो जो कमियाँ मुझे ये लगी, अगर आप यहाँ पे देखें तो आपको कहीं भी यहाँ पे चोर जिप या सेफ्टी जिप वाली नहीं मिलती, लॉकर नहीं मिलता, तो उसका लॉस ये है कि मान लीजिए आपने को अपना वॉलेट या अपना स्मार्टफोन या कुछ भी वॉच वगैरह रखनी है तो आपको कोई भी छोटा सेक्शन यहाँ पे नहीं मिलता है। अगर यूजली आप दूसरे ब्रांड के या कुछ हाई एंड वाले रक्सैक देखेंगे या दूसरे बैकपैक देखेंगे तो उनमें ऑप्शन क्या होता है, छोटे अंदर जिप वाले सेक्शन मिल जाते हैं जिनमें आप अपना वॉलेट वगैरह रख सकते हैं और जब भी आपको निकालना हो ईजिली निकाल सकते हैं। बट आप आप देखेंगे तो आपको ऐसा कुछ भी सेक्शन यहाँ पे नहीं मिलता। तो अगर आपको अपना वॉलेट रखना है और आपने यहाँ पे वॉलेट डाला तो सीधा वो अंदर तक चला जाएगा, या यहाँ पे देखें तो ऐसे झुमता आएगा। तो आपको कभी जल्दी से अपना वॉलेट या कोई जो जल्दी सामान यूज़ वाली नीड्स वाली चीज़ें हैं या ब्रश वगैरह आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं, ब्रश या टूथपेस्ट जो भी है और आपको निकालना है तो आप आपको यहाँ पूरा अंदर ढूंढना पड़ेगा स्पेस में। तो अगर यहाँ पे सेक्शंस बने होते तो बहुत अच्छा होता है, जो यहाँ पे मिसिंग है। वैसे ही अगर आप देखें तो आपको कोई भी बैक साइड में, जैसे आपको मैंने बताया, कहीं अगर आप बैग देखेंगे तो यहाँ पे चोर जिप वाली लगी होती है जिसमें आप अपने वॉलेट या कुछ भी पावर बैंक या वॉलेट रख सकते हैं कि अगर आप कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हैं और भीड़ वाली वाली जगह पे है तो बैक साइड से अगर आपने इसको कैरी कर रखा तो यहाँ से कोई चिप खोल के आपका सामान कीमती ना निकाल पाए। तो ऐसे अगर आप दूसरे ब्रांड के देखेंगे वो वहाँ पे आपको मिल जाते हैं। अगर ये वाला ऑप्शन इस बैग में भी होता तो रक्सैक की बात ही अलग होती। बट अगर क्वालिटी वाइज देखें और डिज़ाइन वाइज देखें, मुझे इसमें कोई भी कमी नहीं दिखती। अब मैं जल्दी से इसमें क्या करता हूँ, इसको फिल कर देता हूँ और उसको कैरी करके दिखाता हूँ कि लुक वाइज दिखने में कैसा लगता है।
तो आप इसका बैक साइड से लुक देख सकते हैं कि दिखने में कैसा लग रहा है ये रक्सैक। आपको जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि इसके जो स्ट्रैप है वो अगर चौड़े होंगे तो जो वेट का बैग का डिस्ट्रीब्यूशन है वो रक्सैक का प्रॉपर होगा। तो इस समय बैग में जो मैंने सामान डाला है, मुझे जो डिस्ट्रीब्यूशन है प्रॉपर फील हो रहा है। अगर आप यहाँ से भी देखें, मैंने इसके वेस्ट वाला भी जो बेल्ट है उसको लगा रखा है, उसकी वजह से भी बैग का डिस्ट्रीब्यूशन चेस्ट पे और हर जगह प्रॉपर पड़ रहा है, शोल्डर्स पे भी। और आप इसका लुक भी देख सकते हैं किस तरीके से इसका लुक आता है दिखने में, जो आप भी आप देख भी पा रहे हो। और लुक वाइज देख लीजिए, हाइट एंड लेंथ कितनी लगती है 55 लीटर वाले इस रक्सैक की। जैसे आपको मैंने बताया, अगर आप पैंसठ लीटर वाला लेंगे तो वो लेंथ में दिखने में बहुत बड़ा आपको लगेगा।